अदाम, दिस इस अकांशा सहागल और शाइरी की इस महफिल में एक बार फिर इस्तक्बाल है और आज मैं लेके आई हूँ एक बहुत ही प्यारी सी इबने इन्शा सहाब की लिखी हुई नज्ड जिसमें उनके दो दोस्त उन्ही के बारे में बाते कर रहे हैं और क्या बाते कर रहे हैं यह देखते हैं ठीक है तो उनके दोस्तों की बाते हैं कि ये बाते जूटी बाते हैं ये लोगोंने फैलाई हैं तुम इन्शा जी का नाम न लो क्या इन्शा जी सौदाई है हैं लाखो रोग जमाने में क्यों इश्क है रुस्वा बेचारा हैं और भी वजहे वहशत की इंसान को रखती दुखियारा हां बेकल बेकल रहता है हो पीत में जिसने जीहारा पर शाम से लेकर सुभा तलग यू कौन फिरेगा आवारा ये बाते जूटी बाते हैं ये बात अजीब सुनाते हो वो दुनिया से बे आस हुए ये बात अजीब सुनाते हो वो दुनिया से बे आस हुए एक नाम सुना और गश खाया एक जिक्र पे आब उतास हुए वो इल्म में अफला तून सुने वो शेर में तुलसी दास हुए वो तीस बरस के होते हैं वो बीए एम में पास हुए ये बाते छूटी बाते हैं गर इश्क किया है तो क्या है? क्यों शाद नहीं आबाद नहीं? गर इश्क किया है तो क्या है? क्यों शाद नहीं आबाद नहीं? जो जान लिये बिन तर न सके ये ऐसी भी उफ्ताद नहीं ये बात तो तुम भी मानोगे वो कैस नहीं, फरहाद नहीं क्या हिज्र का दारू मुश्किल है? क्या वसल के नुस्खे याद नहीं? ये बातें जूटी बातें हैं जो लोगों ने फैलाई हैं वो लड़की अच्छी लड़की है, तुम नाम न लो, हम जान गए वो जिसके लंबे येसू है, पहचान गए, पहचान गए हाँ साथ हमारे इंशा भी उस घर में थे महमान गए पर उससे कुछ बात न की, अनजान रहे, अनजान गए ये बाते जूटी बाते हैं, जो हमसे कहो हम करते हैं, क्या इंशा को समझाना है उस लड़की से भी कह देंगे, गो अब कुछ और जमाना है या छोड़े या तकमीर करें, या छोड़े या तकमीर करें, ये इश्क है या अफसाना है ये कैसा गोरक धंदा है ये कैसा ताना बाना है ये बाते जूटी बाते हैं नहीं ये बाते कैसी बाते हैं जो लोगों ने समझाई हैं पहलाई हैं नहीं नहीं ये लोगों ने पहलाई हैं तुम इंशाजी का नाम ना लो पर इंशाजी शादाई हैं तो ये थी नजम जिसमें उनके दो दोस्त उनके इश्क पे चर्चा कर रहे हैं इश्क से जादा विचारे इंशाजी हो गए हैं उदास तो उनको उस बिमारी की रीजन भी टूनना है और रीजन का सल्यूशन भी ढूनना है तो इसलिए वह शुदू होते हैं कि और भी बहुत सारे रोग हैं जमाने में कोई इश्क को लोगों ने ऐसे ही बदनाम कर दिया है रुस्वा कर दिया है और भी वजहे वहशत की की फ्रेंजी कान भी फॉर सो फ्रम बिकास अफ सो मेनी रीजन्स जो इनसान को रखती दुख ही आ रहा हां बेकल बेकल रहता है वो पीत में जिसने जी हा रहा पर शाम से लेकर सुबह तलग यूँ कौन फुरेगा आ रहा वैसे भी लॉगडाउन है most of the country में तो ये तो मुम्के नहीं है न तो वो कह रहा है कि ये नहीं जूटी बाते हैं पर दुनिया तो कुछ ना कुछ बोल रही है तो वो आगे कहते हैं कि ये बात अजीब सुनाते हो वो दुनिया से बेयास हुए इतने डिजेक्टेड और होपलिस हो गए है बिचारे इ काश वाली स्टेज पर पोहच गए हैं वो इल्मे अफला तून सुने वो शेर में तुलसी दास हुए कि इवने इंशा इतने क्या कहते हैं जहीन इतने वाइस इंसान है कि वो मतब प्लाटो के कंपैरेजन की बाते करते हैं वो तुलसी दास के शेर पढ़ते हैं वो तीस वर पर फिर कहते हैं कि गर इश किया है तो क्या है क्यों शाद नहीं आबाद नहीं I really think this is a very good point कि इश करो तो खुश भी रहो ना उसमें दुखी होने की क्या जरूरत है तो वो ही ये बात भी कहते हैं जो जान लिये बिन टल न सके ये ऐसी भी अफताद नहीं अफताद कहते हैं ये बात तो तुम भी मानोगे वो कैस नहीं फरहाद नहीं आपसमें बाते कह रहे हैं कि वो मजनू भी नहीं है वो फरहाद भी नहीं है तो क्या हिजर का दारू मुश्किल है क्या बस लिके नुसके याद नहीं what are the options how can we solve this फिर आगे बोते हैं कि वो लड़की अच्छी काम ना लो हम जान गए वो जिसके लंबे गेसू हैं पहचान गए पहचान गए कि कौन है मतलब वो वाली है तो उसमें से एक कहते हैं कि हाँ साथ हमारे इंशा भी उस घर में थे महमान गए ऐसा कितनी बार होता है कि आप अपने दोस्त को अपनी गर्फरिंड के घर लेके साथ हो कि मतलब एक कंपनी भी रहे और देख भी आये पर वो कहते हैं कि पर उससे तो कुछ बात न कि अंजान गए अंजान रहे यह बाते जूटी बाते तो अब नहीं लगने है आगे कहते हैं जो हम से कहो हम करते हैं क्या इंशा को समझाना है उस लड़की से भी कह देंग कि तेखो अब ताइम बदल चुका है मम्मी को मनाना है पापा को समझाना है भया को पटाना है जिसको भी बुलाना है शादी करानी है दूले को भी लाना है हम है ना ऐसे दोस्त होने चाहिए या छोड़े या तकमील करे ये इश्क है या अफसाना है ये कैसा गोरत दंदा है ये कैसा ताना बाना है ये बाते जूटी बाते हैं वो कहते हैं कि या तो उसको complete करें या तो फिर chapter close करें ये बीच में लड़का किना डखें हम ये लड़की को भी मना देंगे तो वो पूरा उन्होंने प्लान आउट कर लिया है करेंछ अप्ली अप्ल्स अ कमफ्लिष ये तो ज conception of the love and allup of those things so till then till next time be happy B and have such good friends and next time bye-bye